हेलो गाइस, आप लोगों को बताना चाहूँगा Jharkhand B.Ed second round counselling के लिए काउंसलिंग फॉर्म आ चुका है। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि कब तक आप लोग काउंसलिंग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और कब तक आप लोग का सीट मैट्रिक्स जारी किया जाएगा, उसके बाद आप लोग कब तक अपना एडमिशन ले सकते हैं सेकेंड राउंड वालों का, ठीक है। तो आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ऑनलाइन विकास, और जो लोग भी चैनल पर नए आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और बेल आइकन को दबा कर रखिए। और चलिए वीडियो को पूरा देखिए आप लोग, ताकि आप लोग को सारा जानकारी मिल पाए। Jharkhand B.Ed second round counselling का फॉर्म अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप लोग को JCECEB का ऑफिशियल वेबसाइट माना है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे ये JCECEB का ऑफिशियल वेबसाइट है, यानी कि Jharkhand combined entrance competitive examination board का ये ऑफिशियल वेबसाइट है। और जो लोग भी इस वेबसाइट में नहीं आ पाएगा उन लोगों के लिए मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, तो वहाँ पर टच करके आप लोग डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। फिर देखिए आप लोग को जो काउंसलिंग फॉर्म होता है वो कहाँ पर से अप्लाई करना होता है। तो इस वेबसाइट में आने के बाद आप लोग का जो वेबसाइट है कुछ इस तरह से दिखता है। उसके बाद आप लोग नीचे आइएगा तो यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा click here for all online counselling 2023। ये है टू दो हज़ार तेईस का है, इसीलिए 2023 दिखा रहा है। अगर दूसरे ईयर का आप लोग देख रहे होंगे तो यहाँ पर कुछ और भी दिखा रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को टच करना है इसी में, जिससे कि मैं टच कर दिया हूँ। टच करने के बाद देखिएगा तो यहाँ पर जितने भी काउंसलिंग होता है जो कि JCECEB के द्वारा अप्लाई किया जाता है, यानी कि एग्जाम लिया जाता है, तो वो सभी का काउंसलिंग यहीं पर से होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे नीचे में आइएगा तो यहाँ पर लिखा हुआ है online counselling for BEd admission 2023, ठीक है। उसके राइट साइड में क्लिक here लिखा हुआ है, तो क्लिक here में टच करना है। तो चलिए मैं क्लिक here में टच कर देता हूँ, यहाँ पर मैं टच कर दिया हूँ। उसके बाद देखिए अगला जो पेज खुल करके आएगा, जो कि काउंसलिंग वाला पेज खुल करके आएगा बीएड का, तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे एक रेड कलर का यहाँ पर लिखा हुआ जा रहा है, यानी दाहिने से बाएं की ओर, round second choice filling is started, मतलब स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो आप लोग नीचे आइएगा, ठीक है, नीचे आइएगा यहाँ पर तो आप लोग को कुछ इंपॉर्टेंट डेट दिया गया है, यानी कि कब से कब तक आप लोग काउंसलिंग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं सेकेंड राउंड के लिए, कब आप लोग का सीट मैट्रिक के यहाँ पे अलॉटमेंट किया जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा तो फर्स्ट में दिया गया है online registration and choice filling for seat allotment of second round counselling. तो कब से कब तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस से लेकर के तीस आठ दो हज़ार तेईस तक अपना काउंसलिंग के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद सेकंड में देखिएगा तो addition in field of choice for seat allotment of second round of counselling. अगर आप लोग एडिट करना चाहते हैं जो भी आप चॉइस ये किए हैं, सेलेक्ट किए हैं, तो उसके लिए इकतीस आठ दो हज़ार तेईस को फिर से साइट खोला जाएगा, वहाँ पर आप लोग एडिट कर पाएंगे, ठीक है, अपने एप्लीकेशन में। उसके बाद देखिए यहाँ पर date of publication of seat allotment list, यानी सीट मैट्रिक, ठीक है, तो वो कब किया जाएगा सेकेंड राउंड का, तो यहाँ पर दो नौ दो हज़ार तेईस को ये किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए चौथा में download of provisional seat allotment, कब आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं अपना प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट, तो वो यहाँ पर देख पा रहे होंगे चार नौ दो हज़ार तेईस से लेकर के नौ नौ दो हज़ार तेईस तक कर सकते हैं। और document verification and admission in the concern institute for second round of counselling, जो भी आप लोग का इंस्टीट्यूट अलॉटमेंट किया जाएगा वहाँ पर आप लोग कब से कब तक अपना एडमिशन ले सकते हैं, तो चार नौ दो हज़ार तेईस से नौ नौ दो हज़ार तेईस तक आप लोग अपना एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आप लोग का इम्पोर्टेंट जानकारी जो कि मैं आप लोग को देना चाहता था, आप लोग को मिल चुका है। लेकिन अब चलिए कहाँ पर से आप लोग को काउंसलिंग के लिए फॉर्म अप्लाई करना होता है वो भी मैं बता दे रहा हूँ। तो उसके लिए दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर आइएगा सबसे ऊपर में ही, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा student can get login ID and password for this link, यानी अगर आप लोग को भूल गए होंगे तो यहाँ पर से क्या टच करके अपना login ID and password recover कर सकते हैं। और फिर लॉगिन करने के लिए यहाँ पर देख पा रहे हैं छोटा सा लिखा हुआ है लॉगिन, और उसके नीचे देखिएगा तो यहाँ पर दिया गया है एग्जिस्टिंग यूजर और साइन इन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है, साइन इन करना है आप लोगों को। साइन इन करके अपना जो भी काउंसलिंग है उसको, उस फॉर्म को अप्लाई करना है। तो इस तरह से आप लोग कर सकते हैं। इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो लेकर के आऊँगा आप लोग के लिए, जिसमें मैं पूरा करके बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग को काउंसलिंग करना होता है, काउंसलिंग का फॉर्म किस तरह से अप्लाई करना होता है। इसके लिए मैं सेकेंड वीडियो आप लोग के लिए जल्द ही लाने वाला हूँ, तो आओ आप लोग देख लीजिएगा कि किस तरह से सेकेंड राउंड का काउंसलिंग फॉर्म अप्लाई करना है। तो आप लोग को जो भी जानकारी चाहिए था डेट से रिलेटेड वो मिल चुका है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जो भी चैनल पे नए आए हैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा करके रखिए, क्योंकि दोस्तों आप लोग के लिए मैं एक वीडियो लेकर के आने वाला हूं जिसमें बताने वाला हूं कि किस तरह से आप लोग को काउंसलिंग फॉर्म अप्लाई करना होता है। तो वो वीडियो देखना चाहते हैं तो इतना करके रखिए। और आप लोग को भी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।